Good morning to you all. इस वीडियो में आप सबका वेलकम. स्पोर्ट्स की जो भी अभी तक की लेटेस्ट न्यूज़ आई हैं वो सारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो बिना किसी देरी के जल्दी से वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहली खबर जो है वो है रवि शास्त्री से जुड़ी हुई। अब कपिल देव ने रवि शास्त्री के ऊपर एक बयान दिया। दरअसल रवि शास्त्री का जो टेन्योर है एज अ कोच वो ख़त्म होने वाला है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद। तो कपिल देव से पूछा गया क्या उनके टेन्योर को आगे बढ़ाया जाए, कपिल देव की इस पर क्या राय है। तो कपिल देव ने इस पर स्ट्रेट आंसर दिया। उन्होंने बोला कि अगर रवि शास्त्री के कार्यकाल में टीम इंडिया को पॉजिटिव रिजल्ट्स मिले हैं, टीम इंडिया ने अगर अच्छा प्रदर्शन किया है, तो उनको एज अ कोच और लंबे समय के लिए रखा जाना चाहिए, ये कपिल देव का मानना है। उसके बाद अगली खबर की तरफ हम बढ़ रहे हैं तो श्रीलंका दौरे से जुड़ी वो खबर है। अब शिखर धवन और भुवनेश्वर कुमार ये दो कप्तान चुने गए। प्रैक्टिस मैच एक हुआ टीम इंडिया का, जिसमें सूर्य कुमार यादव ने अच्छा प्रदर्शन किया, मनीष पांडे ने अच्छा प्रदर्शन किया और शिखर धवन की टीम जो थी उसको हराया भुवनेश्वर कुमार की टीम ने। अगर मैं आपको एग्जैक्ट रन्स बताऊं तो मनीष पांडे ने शिखर धवन की टीम से खेलते हुए तिरसठ रन की पारी खेली, वहीं सूर्य कुमार यादव ने भुवनेश्वर कुमार की टीम से खेलते हुए पचास रन बनाए, उनकी तरफ से भी अच्छा प्रदर्शन रहा। तो एक ये वहाँ से खबर थी। तीसरी खबर जो है वो है जो साउथ अफ्रीका के कोच हैं मार्क बाउचर, उनसे जुड़ी हुई। उन्होंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को लेकर के एक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप क्योंकि आईपीएल के बाद होगा और आईपीएल भी यूएई में ही होना है, तो ऐसे में जो पिचेस रहेंगी यूएई में वो स्पिन फ्रेंडली रहेंगी, क्योंकि विकेट्स वहाँ पर आपको थोड़े से डैमेज मिलेंगे, क्योंकि आईपीएल का जो रिमेनिंग सत्र है वो वहीं पर होना है, मैचेस वहीं पर खेले जाएंगे और उसके ठीक बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा। तो ऐसे में स्पिनर्स को वहाँ पर ज़्यादा मदद मिलेगी। और उन्होंने कंपेयर किया साउथ अफ्रीका की पिचेस से वहाँ की पिचेस को, तो उन्होंने बोला यहाँ पर साउथ अफ्रीका की पिचेस पर आपको हाई स्कोरिंग मैचेस देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन यूएई में इस बार ऐसा नहीं होगा क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से ठीक पहले वहाँ पर आईपीएल हो रहा है। तो एक ये खबर थी। उसके बाद चौथी खबर की तरफ हम बढ़ रहे हैं तो वो भी है श्रीलंका दौरे से जुड़ी हुई और थोड़ी सी ये परेशान करने वाली खबर है, क्योंकि श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने जो भी प्लेयर्स हैं वहाँ पर उनको अल्टीमेटम दे दिया है अपने प्लेयर्स को कि वो कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करें। अब छत्तीस घंटे की मोहलत दी गई है सारे प्लेयर्स को कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करने वाली। अब आपको पता है जो कंट्रोवर्सी वहाँ पर ऑलरेडी चल रही है, जो फाइनेंशियल एक्सपेंसेस हैं और जो फाइनेंशियली बेनिफिट्स मिलते हैं प्लेयर्स को, उसको लेकर के प्लेयर्स सेटिस्फाइड नहीं है, जिसको लेकर के वो कॉन्ट्रैक्ट पर अभी तक साइन नहीं कर पाए हैं। और इंग्लैंड दौरे पर भी वो बिना कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करे गए थे, लेकिन भारत के साथ जो सीरीज़ होने वाली है उससे पहले श्रीलंका बोर्ड चाह रहा है कि वो कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर लें, और जिसके लिए उनको छत्तीस घंटों की मोहलत दी गई है। एक अल्टीमेटम, अल्टीमेटम आप बोल सकते हैं जो कि श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने अपने प्लेयर्स को दिया है। उसके बाद अगली खबर की तरफ हम बढ़ रहे हैं और वो है आईपीएल से जुड़ी हुई। अब आईपीएल में चार बड़े बदलाव हुए हैं। एक जो टीम का फॉर्मेट रहता है, आठ टीम्स के साथ में आईपीएल होता है। अब जो अगला आईपीएल होगा यानी कि 2022 में जो आईपीएल होगा उसमें 22 माफ़ कीजिएगा 2022 में जो आईपीएल होगा उसमें 10 टीम्स रहेंगी। साथ में और भी कुछ बदलाव हुए, जैसे कि आप पहले तीन प्लेयर्स को ही रिटेन कर सकती थी मेगा ऑक्शन से पहले कोई भी फ्रेंचाइजी, लेकिन अब चार प्लेयर्स को रिटेन करेगी। इस बारे में अगर आपको और डिटेल्स जाननी है तो आप जा कर के वीडियो को देख सकते हैं। रोहित ने वो वीडियो किया है ऑलरेडी, वो उसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। और उसके बाद अगली खबर की तरफ हम बढ़ते हैं तो अगली खबर जो है वो है जेम्स एंडरसन से जुड़ी हुई। अब जेम्स एंडरसन ने अपने हज़ार विकेट्स पूरे कर लिए फर्स्ट क्लास क्रिकेट में। अगर आप देखेंगे तो एक बड़ी उपलब्धि उनके लिए, और एक फास्ट बॉलर्स फास्ट बॉलर के लिए सबसे ज़्यादा टेस्ट मैच खेलना अपने देश के लिए और उसके बाद में हज़ार विकेट लेना अपने आप में एक बड़ी बात है। फर्स्ट क्लास विकेट्स उन्होंने पूरे किए हैं, वन थाउजेंड विकेट्स, तो एक ये बड़ी उपलब्धि है जेम्स एंडरसन के लिए। उसके बाद अगली खबर की तरफ हम बढ़ रहे हैं जो कि मैरी कॉम से जुड़ी हुई है। अब मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह हैं, उनसे जुड़ी हुई बजरंग पुनिया का भी नाम इसमें है। अब मनप्रीत सिंह और मैरी कॉम जब ओपनिंग सेरेमनी होगी ओलंपिक्स के लिए तेईस अगस्त को, तो उसमें वो भारत का फ्लैग बेयर करेंगे, भारत का जो ध्वज है उसको लेकर के वो चलेंगे। और वहीं पर बजरंग पुनिया जो क्लोजिंग सेरेमनी रहेगी उसमें भारत का ध्वज लेकर के चलेंगे। तो ये दोनों, ये जो तीनों प्लेयर्स हैं हमारे, इनके लिए गर्व वाली बात बात रहेगी। ओलंपिक्स जैसे बड़े इवेंट में भारत के फ्लैग को लेकर के चलना अपने आप में एक गर्व वाली बात रहती है और वो मौका मिला है इन तीनों प्लेयर्स को। उसके बाद अगली खबर की तरफ बढ़ेंगे जो कि आखिरी खबर है इस सेगमेंट की, वो है विंबलडन से जुड़ी हुई। अब रॉजर फेडरर और जोकोविच लगातार अच्छा प्रदर्शन करते हुए आए हैं और जोकोविच और रॉजर फेडरर दोनों ही क्वार्टर फाइनल में अपनी जगह बना चुके हैं। अब यहाँ से रोमांचक मुकाबले और ज़्यादा हो जाएंगे, देखना होगा किस तरह से मैचेस होते हैं और अगर दोनों प्लेयर्स का आमना सामना होगा तो आने वाले राउंड्स काफ़ी ज़्यादा रोमांचक आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो इस तरह से लेटेस्ट अब अपडेट्स मैं आपके लिए हर रोज़ लेकर के आता रहूँगा। फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही है। आप सबका इस वीडियो में जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks for watching.